Welcome guys, इस वीडियो में मैं आप लोगों का स्वागत करता हूं। देखिए इस वीडियो में आप लोग बनाने वाले हैं कुछ इस प्रकार के सेंटेंसेस जो कि काफ़ी मुश्किल लगते हैं लेकिन होते बहुत इजी है। इनका स्ट्रक्चर बहुत ही इजी और सिंपल है। देखिए जैसे कि है, कुछ ही दिन हुए थे, ठीक है, काफ़ी समय हो गया था या हो गया है, बहस करते हुए 15 मिनट हो गए हैं और बहस किए हुए 15 मिनट हो गए हैं। यहाँ पर ध्यान देना, बहस करते हुए 15 मिनट हो गए हैं और यहाँ पर बहस किए हुए 15 मिनट हो गए हैं, ठीक है। इसे किस प्रकार से बनाएंगे। इस फिल्म को देखते हुए 2 घंटे हो गए हैं, इस फिल्म को देखे हुए 2 घंटे हो गए हैं, दोनों में अंतर है, ठीक है। स्ट्रक्चर मैं आप लोगों को दिखाऊंगा। और देखिए लास्ट वाला है, उसे मुझसे मिलते हुए मुश्किल से 15 से 20 मिनट हुए होंगे, ठीक है। तो आइए इस वीडियो को शुरू करते हैं। आप लोग देख रहे हैं daily english for all. तो देखिए कुछ ही दिन हुए थे, स्ट्रक्चर आपको देता हूँ। देखिए सबसे पहले हम इट लगाएंगे, उसके बाद हैज या हैड, उसके बाद बीन, उसके बाद टाइम रख देंगे, ठीक है। कुछ ही दिन हुए थे, तो आइए बना देते हैं। It had been a few days, ठीक है, it had been a few days, क्योंकि पास्ट में इसलिए हमने हैड का यूज़ किया। अगर प्रेजेंट के बारे में हम बताते तो हैज़ लगाते हैं यहाँ पर, ठीक है। हैव कभी नहीं आएगा, ये याद रखना, इट के साथ हैव नहीं आएगा, अगर आएगा तो मॉडल्स के साथ आएगा, ठीक है, वो अभी मैं आपको बताऊंगा। देखिए it had been a few days मतलब कि कुछ ही दिन हुए थे, काफ़ी समय हो गया था। It had been a long time, ठीक है, 2 घंटे हो गए थे। It had been 2 hours। इस प्रकार से आप लोग बना सकते हैं, ठीक है। स्ट्रक्चर बहुत ही सिंपल है। आइए अब थोड़ा आगे बढ़ते हैं। अब हम देखेंगे कि कोई काम करते हुए हम किस प्रकार से टाइम को शो करेंगे। देखिए बहस करते हुए 15 मिनट हो गए हैं, बहस करते हुए 15 मिनट हो गए हैं। आप बना सकते हैं it has been 15 minutes arguing, यहाँ पर ING form लगाएंगे, ठीक है, टाइम के बाद। और बहस किए हुए 15 मिनट हो गए हैं, it has been 15 minutes having argued. तो यहाँ पर देखिए आर्ग्यूड से पहले हमने हैविंग का यूज़ किया, ये वर्ब की थर्ड फॉर्म है, ओके, आर्ग्यू की। यहाँ पर इस बार इस स्ट्रक्चर में ING form है और इस स्ट्रक्चर में हैविंग के साथ वर्ब की थर्ड फॉर्म है। देखते हैं नेक्स्ट। अब देखिए आपको स्ट्रक्चर बताता हूँ। देखिए इस फिल्म को देखते हुए 2 घंटे हो गए हैं। देखिए स्ट्रक्चर इस प्रकार से है कुछ, it plus has या हैड बीन, उसके बाद लगाएंगे, उसके बाद टाइम, उसके बाद वर्ब की फोर्थ फॉर्म मतलब कि वर्ब की ING form, ठीक है, उसके बाद ऑब्जेक्ट।
देखिए it has been, ठीक है, it has been क्योंकि प्रेजेंट में है इसलिए हैज का यूज किया। It has been 2 hours watching this movie, ठीक है, इतना आप लोगों को क्लियर हो गया। अब देखिए इस सेंटेंस का मतलब क्या है? इस सेंटेंस का मतलब कि मूवी अभी देखी जा रही है, ठीक है, इस फिल्म को देखते हुए 2 घंटे हो गए हैं, मतलब कि अभी भी तो देख रहे हैं हम, देखते हुए 2 घंटे हो गए हैं, लेकिन देख तो अभी भी रहे हैं, तो इस स्ट्रक्चर का यूज करेंगे, ठीक है। अब देखिए इस फिल्म को देखे हुए 2 घंटे हो गए हैं, मतलब कि 2 घंटे पहले देखी थी इस सेंस में, ठीक है। देखिए स्ट्रक्चर इस प्रकार से होगा, it plus has या had been plus time plus having, फिर उसके बाद वर्ब की थर्ड फॉर्म और फिर ऑब्जेक्ट, ठीक है। It has been 2 hours having watched this movie, मतलब 2 घंटे पहले देखा था, ये जो फिल्म देखी थी वो 2 घंटे पहले देखा था, तब हम इस स्ट्रक्चर का यूज करते हैं कि कोई समय बीत चुका था, ठीक है, कुछ किए हुए। नेक्स्ट देखिए, मुझे इस फिल्म को देखते हुए 2 घंटे हो गए हैं, तो मुझे पहले क्या था, इस फिल्म को देखते हुए 2 घंटे हो गए हैं, ठीक है। अब लेकिन मैं यहाँ पर बता रहा हूँ कि मुझे या उसे या उन्हें, ठीक है, तो हम किस प्रकार से यूज करेंगे। देखिए it plus has या had been plus time plus to, ठीक है, टू लगाएंगे और उसके बाद इनडायरेक्ट ऑब्जेक्ट। इनडायरेक्ट ऑब्जेक्ट क्या होता है, कोई जो जीवित हो, जैसे मी, हिम, हर, दैम, ये सब इनडायरेक्ट ऑब्जेक्ट है, है ना। उसके बाद आईएनजी फॉर्म, उसके बाद अदर वर्ड्स। देखिए it has been 2 hours to me watching this movie, ठीक है, मुझे इस फिल्म को देखते हुए 2 घंटे हो गए हैं। अगर मैं कहूँ कि तुम्हें 2 घंटे हो गए इस फिल्म को देखते हुए, it has been 2 hours to you, ठीक है, उसे हो गए हैं टू हिम, ठीक है, उस लड़की को हो गए हैं 2 घंटे फिल्म देखते हुए टू हर, उन लोगों को 2 घंटे हो गए हैं टू देम, ठीक है, इतना क्लियर है। मुझे इस फिल्म को देखे हुए 2 घंटे हो गए हैं, यहाँ पर देखे हुए, तो हम क्या करेंगे, it has been या हैड बीन, टाइम फिर लिखेंगे, उसके बाद टू लगाएंगे, उसके बाद जो भी पर्सन है इनडायरेक्ट ऑब्जेक्ट, ठीक है, इनडायरेक्ट ऑब्जेक्ट जैसा कि मैंने बताया हिम, मी, हर, दैम, उसके बाद हैविंग, उसके बाद वर्ब की थर्ड फॉर्म, उसके बाद ऑब्जेक्ट। जब हमें कहना हो कि समय बीत चुका है उतना, ठीक है। देखिए it has been 2 hours to me having watched this movie, इतना क्लियर है। आइए नेक्स्ट देखते हैं। उसे मुझसे मिलते हुए मुश्किल से 15 से 20 मिनट हुए होंगे। It may have been hardly 15 to 20 minutes to me meeting him. Easily है, बहुत इजी स्ट्रक्चर है, आप लोगों को एकदम सिंपली पता चल रहा होगा, वही स्ट्रक्चर है, ठीक है। लेकिन यहाँ पर हमने मे का यूज़ किया, उसके बाद हैव का यूज़ किया। यहाँ पर ध्यान देने वाली बात है, अगर संभावना कम है कि जैसे ये हम मुश्किल से 15 से 20 मिनट हुए होंगे, अगर संभावना नॉर्मल है तो मे का यूज़ करें, अगर संभावना ज़्यादा है तो मस्ट का। It must have been hardly 15 to 20 minutes to me meeting him. अगर ज़्यादा संभावना है कि 15 से 20 मिनट हुए होंगे तो मस्ट का यूज़ करेंगे मे की जगह, और संभावना बहुत कम है तो माइट का यूज़ कर लेंगे, it might have been hardly और ये फलाना, ठीक है, ब्ला ब्ला ब्ला, ठीक है। तो इतना आप लोगों को क्लियर है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। इस सेंटेंस का मतलब 15 से 20 मिनट पहले मिले हो, 15 से 20 मिनट पहले मिले हुए हैं, ठीक है, इस प्रकार से। अब देखिए, उसे मुझसे मिले हुए मुश्किल से 15 से 20 मिनट हुए होंगे, मिले हुए, ठीक है। देखिए, it may have been hardly 15 to 20 minutes since he meet me. तो यहाँ सिंस का भी यूज़ कर सकते हैं, इस प्रकार के सेंटेंसेस को बनाने के लिए सिंस का भी यूज़ कर सकते हो। अब देखिए, मतलब 15 से 20 मिनट पहले मिले होंगे या मिले थे, ठीक। आप इस प्रकार से बना ही सकते हैं, ये तो स्ट्रक्चर आपको पता ही है। It may have been hardly 15 to 20 minutes to me having met him. यहाँ ये वर्ब की थर्ड फॉर्म है। इतना आप लोगों को क्लियर है। तो आइए इस वीडियो को यहाँ पर समाप्त करते हैं। उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आप लोगों के लिए काफ़ी हेल्पफुल होगी और आप लोगों ने एक एडवांस लेवल का स्ट्रक्चर जान लिया होगा, आसानी से समझा होगा इस वीडियो को। तो thanks for watching, take care, bye bye. इस वीडियो पे एम करता हूँ सिर्फ 300 लाइक्स के, तो इस वीडियो पे कम से कम 300 लाइक्स करें। इसका नेक्स्ट पार्ट भी अगर आप लोगों को रिक्वायरमेंट है, वैसे तो यह वीडियो अपने आप में ही कंप्लीट है, लेकिन अगर रिक्वायरमेंट है और भी एडवांस की तो प्लीज़ कमेंट करें और शेयर करें इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा। Thanks for watching, take care, bye.